हेलो फ्रेंड्स मेरे पास है HB 110A काटेज आज मैं बताऊंगा कि आप इस काटेज को कैसे घर पर रिफिल कर सकते हैं तो यह रिफिल करना बहुत इजी होता है तो सबसे पहले यह जो साइड है जहाँ पर चिप लगा हुआ है उस साइड को ऊपन करेंगे इसे उपन करने के लिए एक स्कूरू ड्राइबर चाहिए हमें और इस्कूर्डाइबर की हल्प से आप इसे सिंप्ली ऊपन कर सकते हैं साथ कि इस काटिस में आपको स्कूरू डीमूव करने की कोई जरृत नहीं है उसे ओपन करना है और फिर दूसरे साइड में को दूसरे साइड को भी सिंप्ली उसी प्रकार से ओपन कर लेना है और ओपिन होने के बाद यह आपको दो लॉक दिखेगा उस दोनों लॉक को भी ओपिन कर लेना है स्कूर्डराइवर की हेल्प से और यह ओपिन हो चुका है तो इससे सेपरेट कर लेंगे और सेपरेट करने के बाद यह जो आपको एरिया दिख रहा है जितने भी सारे डस्ट होते हैं उस एरिया में सेव होते हैं तो सबसे पहले हम इसे क्लीन करेंगे अच्छे से और उसके बाद इससे रिफिल करेंगे जली सबसे पहले से क्लीन कर लेते हैं और यहां से इस लॉफ्ट को हटा करके इसे ओपन कर लेना है और इसे ओपन करने के बाद यह दोनों स्कुरू है इसे ओपन कर लेंगे जिससे यह पूरी अच्छी तरह से क्लीन हो सके है इसमें जितने भी सारे डस्ट हैं सारे डस्ट को रिमूव कर लेना है तो यह पूरी तरह से क्लीन हो चुका है और अब यहां पर इस पेपर को चेंज कर लूँगा और अब मैंने जैसे इसे रिमूव किया था उससे प्रकार से मैंसे सेट कर लोगा और जो दोनों इस खुरिव थे उस दोनों स्कून के यहां पर टाइट कर लोगा वह मुंआ कका ke श्रूट हो गया और उसके बाद अब जो रि के का प्रॉसेस है तो यह दूसरा पार्ट है यहां पर देखिए यह यहां से रिफिल होगा इस कॉबर को ओपन कर लेते हैं पहले यह देखिए यहां पर में इसे लगाना है और के बाद इस टॉनर को इसमें फिल करना है पूरी तरह से फिल हो चुका है जैसा कि आप देख रहें इसमें पूरी तरह से फिल हो चुका है तो अब यह जो कॉफर है इस कॉफर को इसमें लगा देना है जैसे हमने इसे रिमूब किया था है और इस एरिया को अच्छे से क्लीन कर लेंगे कि बहुत सा टॉनर जो है वह रिफिल करते टाइम में इसमें गर जाता है और इस एरिया को भी क्लीन करने के बाद जैसे हमने इस रिमूब किया था उस प्रकार्चे से सेट कर देना है और जैसे सिंप्ली सेट करने के बाद जो कॉफर हमने रिमूब किया था उस कॉफर को लगा देना है दूसरा साइड है उससे यह हमारे काटेश है पुरी तरस रिफिल हो चुका है तो इससे प्रकार से आप अपने काटेश को घर पे 對ृफिल कर सकते हैं एह विडियो आपको अच्छा लगा होगा और आपको इस्ते कुछ सीखने के लिए मिला होगा तो मिलते हैं विडियो में, thanks for watching यहकर आप i झाल